हेलो फ्रेंड्स, welcome back. तो स्वागत है एक बार सभी मेरे मित्र भाई बहन दोस्तों का आपके अपने इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Target with raj। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी प्रैक्टिकल में dna ki sanrachna से आधारित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं viva में, आज मैं आपके लिए वो क्वेश्चंस लेकर आया हूं। एंड I hope और मुझे पूरा विश्वास होगा कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर जी आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करके रखिए, नोटिफिकेशन ऑन रहे, जिससे हमारे द्वारा वीडियो का जितना भी नोटिफिकेशन दिया जाए आपके पास सबसे पहले वो मिलता रहे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए भाई बिना टाइम वेस्ट किए मैं बताता हूं आपको क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी प्रैक्टिकल में dna ki sanrachna से रिलेटेड क्वेश्चंस। और अगर आपने अभी तक चार्ट पेपर पर कोई भी फिगर ड्रा नहीं किए हैं तो भाई मेरे प्लीज आप चार्ट पेपर पर फिगर ड्रा जरूर कीजिएगा, क्योंकि चार्ट पेपर से रिलेटेड ही जो है आपसे क्वेश्चंस एग्जामिनर सर पूछेंगे। यदि आपकी फाइल जो है अगर वो स्कूल में सबमिट है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका चार्ट पेपर आपके साथ होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए भाई बिना टाइम वेस्ट किए, बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं आज की क्लास। और क्लास का पहला क्वेश्चन है dna क्या है, है ना जी, dna क्या है। पहला क्वेश्चन अगर आप सोचता है एग्जामिनर सर पूछ ही ले कि dna क्या है, क्या होता है dna, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, dna एक आनुवांशिक पदार्थ है। या बहुत से दोस्त भाई बहन होता है dna का इस संरचना चार्ट पेपर ड्रा किए हो, तो भाई आपके लिए तो dna से रिलेटेड ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, है ना जी। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि dna का फुल फॉर्म क्या है। dna का फुल फॉर्म डीऑक्सीराइबोस राइबोस शर्करा है, या फिर डीऑक्सीराइबोसोम शर्करा, इंग्लिश में इसको जो है चेंज बोल दिया जाता है। तो जो भी है आप dna का फुल फॉर्म जो है आप इसको बता सकते हैं, ठीक है जी। और क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि सबसे पहले dna की खोज किसने की। अगर dna से रिलेटेड क्वेश्चन बन रहा है भाई तो जाहिर बात है खोज किसने किया था, इसका फुल फॉर्म क्या है, वो सारी चीजें जो है आपसे पूछ लिया जाएगा। तो सबसे पहले dna की खोज किसने की थी, उस महान अनुभाव का जो है आपको नाम बताना है कि किस, किन्होंने जो है dna की खोज किए थे। और नेक्स्ट है कि dna की द्विकुंडलित संरचना की खोज किसने की। जो dna है इसकी जो द्विकुंडलित संरचना है इसकी खोज किसने की थी। एक dna की खोज किसने की वो अलग है, और dna की जो द्विकुंडलित जो संरचना है इसकी खोज किसने की, यहां पर इसको मेंशन करना है। आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, डी, दी कुंडली एक है और एक केवल डीएनए है, इसको ध्यान रखिएगा। और करा है कि डीएनए पाया कहाँ जाता है, डीएनए के बारे में पूछ जाए कि पूछ लिया जाएगा कि आखिर डीएनए पाया कहाँ जाता है, तो आपको इसके बारे में भी आपको बताने होंगे, ठीक है जी। और क्वेश्चन नंबर सिक्स पूछ रहा है कि डीएनए में कौन कौन से क्षारक पाए जाते हैं। डीएनए में जो क्षारक पाए जाते हैं वो कौन से क्षारक पाए जाते हैं, आपको इसके बारे में भी यहाँ पर बताने हैं, ठीक है जी। और क्वेश्चन नंबर सेवन क्या पूछ रहा है कि डीएनए में नाइट्रोजन क्षार किस बंध द्वारा जुड़े होते हैं। जो डीएनए में जो नाइट्रोजन का जो क्षार है वो किस बंध द्वारा जो है वो जुड़ा होता है। और एट नंबर करा है कि डीएनए का कार्य क्या है, डीएनए का आखिर काम करता क्या है। भाई सभी का कुछ ना कुछ कार्य होता है, तो इसी तरह डीएनए का कार्य क्या है, ये डीएनए जो है कौन सा कार्य करता है, क्लियर है। उसके बाद नाइन नंबर हमारा क्या कर रहा है, नाइन नंबर कि डीएनए के प्रत्येक डीएनए के प्रत्येक कुंडल की लंबाई व श्रृंखलाओं के बीच की दूरी कितनी होती है। ध्यान से देखिएगा, जो प्रत्येक जो कुंडल की जो लंबाई है, यानी जो जो टेढ़ा होता है ना भाई, डीएनए आप देखो जो टेढ़ा मेढ़ा होता है, तो कह रहा है कि उसकी लंबाई और जो श्रृंखला, जो दो श्रृंखला होती है उसके बीच की दूरी कितनी होती है, आपको इसका जो है अनुपात, इसका जो है आपको रेशियो बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है कि डीएनए को एक्सरे क्रिस्टो क्रिस्टलोग्राफी से किसने समझाया था। डीएनए को जो है एक्सरे जो एक्सरे जो का क्रिस्टलोग्राफी होता है, इसको किसके माध्यम से या किसने जो है इसको समझाया था, उस व्यक्ति के बारे में जो है आपको बताने हैं। ओके, तो देखिए ये 10 क्वेश्चंस जो वाइवा में ज्यादातर डीएनए से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं। तो जिन्होंने डीएनए से रिलेटेड क्वेश्चंस बनाए हैं, आप सभी लोगों के लिए जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और एग्जामिनर सर इतने से ही जो है आपको कुछ न कुछ पूछ सकते हैं, क्योंकि डीएनए से आपके इतने क्वेश्चंस आसानी पूर्वक बनाए जाते हैं और बनते भी हैं। ओके, तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार जुड़े तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिएगा। और फ्रेंड्स, यदि आपको सभी प्रश्नों के जवाब भी चाहिए, सभी क्वेश्चन के अगर आपको उत्तर चाहिए तो आप प्लीज मुझे कमेंट में फटाफट बता दीजिएगा। और आज हो गया हमारा उनतीस, क्योंकि अट्ठाईस तारीख से आपका सेकेंड चरण का प्रैक्टिकल चल रहा है, वाइवा चल रहा है। बहुत से दोस्त भाई बहन का प्रैक्टिकल एक दो हो चुके हैं, एक दो बचे भी होंगे, तो भाई जिनका बचा है उनके लिए तो ये रामबाण है, जिनका हो चुका है भाई उनके लिए और अच्छी बात है। तो चलिए भाई आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में एक केमिस्ट्री का हाइबर विधि लेकर जो है उससे रिलेटेड क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं अगले वीडियो में आपको यही क्वेश्चन से लेकर आया हूं। तो भाई अगर आपको वीडियो देखना है अगला तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए भाई आज के लिए बस इतना ही। गुड नाइट, जय हिंद, जय भारत।